Good morning friends, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. खांसी में खून क्यों आता है, ये बहुत कॉमन सिम्टम है एंड बहुत फ्राइटनिंग है। ये साइंटिफिक मटेरियल है, ये जो मटेरियल है ये आपके लिए उपयोगी है, जो पैरामेडिकल स्टाफ है उसके लिए उपयोगी है, ये जो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए उपयोगी है, ये जो प्रैक्टिसिंग डॉक्टर्स हैं उनके लिए उपयोगी है। इस वीडियो को ध्यान से सुने और आखिरी तक देखें। जो खांसी में खून आता है वो हमेशा फ्राइटनिंग होता है। अगर खांसी में खून आया तो ये हमेशा बहुत सारे क्वेश्चन खड़ा करता है कि ये खून कहां से आया, क्या ये नाक के पैसेज से आ गया, क्या ये खाने की नली में से निकल के आया, या सांस की नली में से निकल के आया, या फेफड़े से निकल के आया। और कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपके पेट में कोई प्रॉब्लम है, स्टमक में, जहां से खून आया और खांसी में निकल के आ गया। नो, जब भी इस तरह का ब्लड आता है जो निकल के बाहर आता है खांसी में, इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं। कुछ कारण सीरियस हो सकते हैं, कुछ कारण नॉन सीरियस हो सकते हैं, लेकिन सिर्फ आपको देखकर कोई डॉक्टर ये डिसाइड नहीं कर सकता कि आपको ये जो इश्यू है वो सीरियस है या आपको ये इश्यू सीरियस नहीं है। उसके लिए आपको जांचों की जरूरत पड़ सकती है। नाउ अगर हम काजेस की बात करें तो कुछ काजेस ऐसे हैं जो आपकी जानकारी में होनी चाहिए। नंबर वन, अगर किसी भी कारण से आप बहुत वायलेंटली कफ करते हैं या बहुत तेज खांसी करते हैं लगातार, जैसा आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, तो जो वायलेंट कफिंग है उससे कभी-कभी खांसी में खून आ जाता है। That's number one. अगर आपको लंग्स में कोई प्रॉब्लम है, चाहे वो ब्रोंकाइटिस हो या ब्रोंकिएक्टेसिस हो, उससे आपको खांसी में खून आने की संभावना है। नंबर तीन, कभी आपको कोई चोट लगी, चेस्ट में कोई ट्रामा हुआ, आपका रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट हुआ, उसके चलते चेस्ट में कोई ट्रामा हो तो कभी खांसी में खून आ जाएगा। ऐसे ही लंग की एक बीमारी है जो सांस में दिक्कत करती है, जिसे कहते हैं सीओपीडी, उसमें कभी खांसी में खून आ जाता है। तो ये लंग्स के प्रॉब्लम्स हैं, इनको ध्यान से देखिए। बट जो वायलेंट कफिंग है जैसी हो रही है, ये is very common reason. Now अगर हम इंडिया को देखें तो पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस या जो लंग की ट्यूबरक्लोसिस या फेफड़े में टीबी की बीमारी is the most common reason जिसके चलते खांसी में खून आता है। इसके बाद जो नंबर टू पर आता है वो है फेफड़े का कैंसर या लंग कैंसर। नंबर तीन, अगर फेफड़े में या लंग में कोई निमोनिया जैसा दाग है तो वो इस तरह की प्रॉब्लम कभी लेके आता है कि खांसी में खून आने लगेगा। जो अनकॉमन रीजन है वो आपकी जानकारी में होने चाहिए। कभी हार्ट की जो प्रॉब्लम है, जैसे कंजेस्टिव हार्ट फेलियर है, उसमें कभी खांसी में खून आने लगता है। ऐसे ही लंग्स की कुछ इमरजेंसीज हैं, जैसे पल्मोनरी एम्बोलिज्म है या पल्मोनरी एडिमा है, इन दोनों में भी कभी-कभी खांसी में खून आता है। But the common reasons are या तो लंग की tuberculosis, lung cancer and pneumonia, और इसके पहले जो मैंने बात की वायलेंट कफिंग या जो ना bronchiectasis and bronchitis, these are the common reasons जिसके चलते खांसी में खून आता है। नाउ इसके अलावा जैसे आपने कभी कोई ब्रोंकोस्कोपी कराई या सांस की नली की जो एक endoscopy होती है जिसे ब्रोंकोस्कोपी कहते हैं, ये कराई, उसके बाद कभी खांसी में हल्का खून आ जाता है, बट उससे परेशान होने की जरूरत नहीं है। अगर आप खून पतला करने की कोई दवाइयां लेते हैं, जैसे इकोस्प्रिन लेते हैं या आप क्लोपिडोग्रेल लेते हैं, इनसे खून पतला होता है तो कभी खांसी में खून आ सकता है। ऐसे ही अगर आपको खून जमने की कुछ बीमारियां हैं जैसे हीमोफीलिया है या कुछ ब्लीडिंग डिसऑर्डर हैं, उनके चलते चूंकि खून जमने की प्रॉब्लम है तो कभी खांसी में खून आ सकता है। ये फैक्ट आपको ध्यान में रखना चाहिए, इन अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। नाउ अगर हम बच्चों को देखें तो कभी बच्चों में भी खांसी में खून आता है, तो बच्चों में जो रीजंस हैं they are different. जो मोस्ट ऑफ द टाइम जो कारण है वो एक्चुअली रेस्पिरेटरी इंफेक्शंस होते हैं। बच्चों में जो लंग कैंसर की प्रॉब्लम है या सीओपीडी की प्रॉब्लम है या ब्रोंकिएक्टेसिस की प्रॉब्लम, ये एडल्ट्स की प्रॉब्लम है। बच्चों में प्रॉब्लम होगी तो रेस्पिरेटरी इंफेक्शंस होंगे, निमोनिया जैसी चीज होगी, है ना, कभी-कभी लंग की ट्यूबरकुलोसिस होगी, वो मोस्ट कॉमन रीजंस हैं। लेकिन जो कंजेनाइटल हार्ट डिजीज हैं, जो पैदाइशी जो हार्ट की प्रॉब्लम्स होती हैं बच्चों को, they are the second most common reason जिसके चलते बच्चों में खांसी में ब्लड आ जाता है। लेकिन स्टडीज ये मानती हैं, साइंटिफिक डेटा ये कहता है कि रफली एक तिहाई बच्चों में जो hemoptysis होती है या खांसी में खून आता है उसका कारण पता नहीं लग पाता है। इसे कहते हैं इडियोपैथिक hemoptysis, जिसमें पता नहीं लगता कि खांसी में खून आया कहां से है। नाउ आपको कब हॉस्पिटल जाने की जरूरत है, जरा ध्यान से देखिए। जब भी आपको खांसी में खून आया वो हमेशा EMERGENCY है। अगर आपको खांसी में खून आया आपको डॉक्टर को जरूर दिखाना चाहिए। लेकिन अगर खांसी में खून एक चम्मच से ज्यादा आए, एक टीस्पूनफुल से ज्यादा आए, इसका मतलब ये EMERGENCY है, तुरंत आपको हॉस्पिटल जाके डॉक्टर को दिखाना चाहिए। अगर आपको लगता है कि खांसी में आपको 100 एम एल ब्लड आ गया या 100 ग्राम खून आ गया या लगभग एक तिहाई कप आपको खून आ गया, इसका मतलब ये मैसिव hemoptysis है, आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए, क्योंकि इतनी अमाउंट का ब्लड आना सीरियस प्रॉब्लम है, ये वास्तव में जान का खतरा लेके चलता है ऑलमोस्ट 30%, तो इसलिए आपको हॉस्पिटल जाने की जरूरत है। और अगर लार्ज अमाउंट आपको जो है ब्लड आ रहा है तो आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए, क्योंकि ये इतनी अमाउंट का ब्लड सांस की नली को चोक कर सकता है, सफोकेशन कर सकता है, इन जान लेने की ताकत रखता है। नाउ जब भी आप हॉस्पिटल जाएंगे या डॉक्टर को दिखाएंगे तो क्या होगा? सबसे पहले एक मेडिकल हिस्ट्री लेने की जरूरत है, खून कैसे आया, कब आया, किस तरह का आया, एंड पास्ट हिस्ट्री आपकी क्या है, क्या पहले भी ऐसा कुछ हुआ।
इसके बाद आपका फिजिकल एग्जामिनेशन किया जाएगा कि लंग्स आपके ठीक हैं कि नहीं, कहीं लोकल कोई ट्रॉमा तो नहीं है, हार्ट आपका ठीक है तो नहीं। ये आपका क्लिनिकल एग्जामिनेशन होगा। इसके बाद कुछ लेबोरेटरी टेस्ट चाहिए, सीबीसी चाहिए कि आपका हीमोग्लोबिन का लेवल कितना है, आपका ब्लड का ऑक्सीजन का लेवल कितना है, ऐसा तो नहीं कि ऑक्सीजन नीचे आ गई है। आपको एक चेस्ट एक्सरे की जरूरत है जिससे क्लियर होगा कि कहीं चेस्ट में कोई पैच तो नहीं है लंग में, जो टीबी का हो सकता है, निमोनिया का हो सकता है, ऐसा तो नहीं कि पसली में कोई I mean fracture है वो टूटी हुई है, या लंग में कहीं कोई गांठ या ट्यूमर दिखाई दे रहा है, इसलिए चेस्ट का एक्सरे चाहिए। इसके बाद एक जो है ना सीटी स्कैन की जरूरत पड़ सकती है थोरेक्स की, इस चीजों को फाइनलाइज करने के लिए कि ये निमोनिया है, ये टीबी है, ट्यूमर है या कहीं कोई और प्रॉब्लम तो नहीं है। लेकिन ये ब्रोंकोस्कोपी ऐसा इन्वेस्टिगेशन है जो सांस की नली से दूरबीन पास की जाती है, जो आइडेंटिफाई करती है कि किस साइड से ब्लीडिंग हो रही है, तो ब्रोंकोस्कोपी की जरूरत पड़ सकती है। That's number 4। Now अगर आपको ब्लीडिंग एक्टिव हो रही है और आपको लगातार ब्लीडिंग होते चले जा रही है तो जांचों की तो जरूरत है, लेकिन इसके अलावा आपको सीटी स्कैन के साथ में पल्मोनरी एंजियोग्राफी की जरूरत पड़ेगी। उससे यह लोकेट हो पाएगा कि खून कहां से लीक कर रहा है और कहां से खून लीक कर रहा है तो उसको बंद करने का इंतजाम किया जाएगा। नाउ ये हमेशा क्वेश्चन खड़ा होता है कि जो खून आ रहा है वो वास्तव में सांस की नली से आ रहा है कहीं और से आ रहा है। एक टर्म होती है जिसे कहते हैं सूडो hemoptysis, कि जो खांसी, जो खून है वो ऐसा तो लगता है कि खांसी में आ रहा है लेकिन फेफड़े से नहीं आ रहा है, कभी-कभी गले या सांस की नली यहीं से आ जाता है, इसे कहते हैं सूडो hemoptysis. और एक टर्म होती है जिसे कहते हैं हेमेटमेसिस, कि जो ब्लड है वास्तव में वॉमिटिंग में आता है, वो खांसी में नहीं आता है, लेकिन पेशेंट्स कंफ्यूज करते हैं कि मुझे तो खांसी में आया। तो अगर इस तरफ I mean खा, खाने की नली से आया या उल्टी में आया वो होगी hemoptysis. और second one is the pseudo hemoptysis, कि लंग से नहीं आ रहा है, यहीं कहीं से आ जा रहा है, तो वो सूडो hemoptysis की कैटेगरी में आएगा। नाउ इसका ट्रीटमेंट कैसे होगा, उसका इलाज कैसे होगा? नाउ ये बिल्कुल सही बात है कि हमें इन्वेस्टिगेट करने की जरूरत है कि कारण क्या है, दैट्स नंबर 1। सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट काम है, आप अपने हॉस्पिटल में पहुंचे तो हमें इस चीज को प्रोटेक्ट करना है कि आपकी सांस की नली प्रोटेक्टेड रहे, नहीं तो आपको जान का खतरा बन सकता है। तो इसलिए एयरवे का जो प्रोटेक्शन है that's the most common I mean important factor. आप एडमिट हुए तो सबसे पहले आपको इंट्रावीनस फ्लूइड चाहिए। अगर खून बहुत कम हो गया है तो ब्लड ट्रांसफ्यूजन की जरूरत पड़ेगी। अगर नेसेसरी हुआ तो प्रोफिलेक्टिक एंटीबायोटिक आपको दिए जाएंगे। कुछ हीमोस्टेटिक एजेंट्स होते हैं जो खून को कुछ जमाने की ताकत रखते हैं, उनको यूज किया जाएगा। अगर आपको खांसी हो रही तो कफ सप्रेसेंट दिए जाएंगे ताकि आप कफ ना करें, स्ट्रेन ना करें। एंड आपको हो सकता है थोड़ी सी कुछ नींद की दवाई दें सो that आपका एंजाइटी एप्रीहेंशन कम हो, जिसके चलते जो ब्लीडिंग है उसकी रफ्तार नीचे आए। लेकिन इन सबसे काम नहीं चलेगा, आपको ब्रोंकोस्कोपी की जरूरत है। जो ब्रोंकोस्कोपी है वो दूरबीन की जांच है जो सांस की नली की की जाती है, इसके जरिए से की जाती है। जो ब्रोंकोस्कोपी है हमें जानकारी देती है कि ब्लड कहां से आ रहा है एंड ब्लड क्यों आ रहा है। ब्रोंकोस्कोपी के जरिए से हम ट्रीटमेंट भी प्रोवाइड कर सकते हैं। जो ट्रीटमेंट की मॉडलिटीज हैं उनको ध्यान से देखिए। Number one is the endobronchial insertions. जब हम I mean bronchoscopy करते हैं उसके जरिए से कुछ आइस्ड सेलाइन जो ना अंदर इन्फ्यूज कर सकते हैं, तो चूंकि वो एकदम ठंडा है, आइस्ड है, तो ब्लीडिंग बंद होने की संभावना होती है। सेलुलोज जो ना दिया जा सकता है ब्लीडिंग को स्टॉप करने के लिए। ऑर्गेनिक फाइबर डाला जा सकता है as fibrinogen so that clot form हो जाए एंड ब्लीडिंग बंद हो जाए। Second is the argon photocoagulation. इसके जरिए, जरिए जहां से ब्लड आ रहा है उस स्पॉट को वास्तव में ब्लड क्लॉट लोकली बनाया जा सकता है या फोटोकोएगुलेशन किया जा सकता है सो that bleeding बंद हो जाए। Third one is the electric cautery. इसमें वास्तव में जो आपका ब्लीडिंग साइट है उस साइट को कॉटराइज कर दिया जाता है या बर्न कर दिया जाता है जिससे ब्लीडिंग आपकी बंद हो जाए। The fourth one is the endobronchial stent placement. अगर ये ब्लीडिंग बंद नहीं हो रही है तो इस I mean bronchoscopy के जरिए कभी हम अंदर एक स्टेंट प्लेस कर देते हैं सो that pressure आ जाए एंड ब्लीडिंग बंद हो जाए। That's number four. Now अगर ब्लीडिंग ज्यादा हो रही है, अमाउंट ज्यादा है, तो वास्तव में आपको ब्रोंकियल आर्टरी एम्बोलाइजेशन की जरूरत पड़ेगी। ये इन्वेजिव रेडियोलॉजिकल प्रोसीजर है। इसमें करना यह पड़ता है कि यहां से जो इलियक फोसा है या इलियक आर्टरी है, इसमें से कैथेटर पास किया जाता है जो आपके पल्मोनरी आर्टरी में जाता है। इन उस आर्टरी में जाने की जरूरत है जहां से ब्लीडिंग हो रही है। और एक बार वो आइडेंटिफाई हुई कि इस आर्टरी से ब्लीडिंग हो रही है तो उसमें फिर या तो जो है जिलेटिन स्पंज डाला जाता है या पीवीसी पार्टिकल डाले जाते हैं या कभी-कभी कॉइल्स उसमें प्लेस की जाती हैं ताकि क्लॉट बन जाए एंड ब्लीडिंग बंद हो जाए। तो अगर ब्लीडिंग कंटिन्यूअस है तो ब्रोंकियल आर्टरी एम्बोलाइजेशन की जरूरत पड़ती है। तो these are the procedures which are needed. Now कभी कभार ऐसा होता है कि कोई चीज काम नहीं करती। अगर कोई भी चीज काम नहीं करेगी तो surgery is the only option. ये बात बिल्कुल सही है कि सर्जरी की जरूरत कम पड़ती है, लेकिन सर्जरी नहीं जरूरत पड़ेगी ये कोई नहीं कह सकता है। अगर सर्जरी हुई तो जो लंग है वास्तव में उसके वेज रिसेक्शन की जरूरत पड़ती है। ये जो सर्जरी है ये ओपन सर्जरी हो सकती है, ये वीडियो असिस्टेड थोरेकोस्कोपिक सर्जरी हो सकती है। जैसे भी I mean conditions and expertise prevail करता है उसके हिसाब से डिसीजन लिया जाएगा। तो जो ट्रीटमेंट की जो मोडेलिटीज हैं अगर आप ध्यान से देखें तो इन तीनों पर आकर रुकेंगी। नंबर वन is कि आप बिल्कुल कंजर्वेटिव लाइन पर मैनेज किए जाएंगे या इंटरवेंशंस किए जाएंगे। तो इंटरवेंशंस या तो जो है ना आपके ब्रोंकोस्कोपी के थ्रू होंगे जैसा मैंने आपके सामने रखे और उसमें ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया जाएगा, या आपका ब्रोंकियल आर्टरी एम्बोलाइजेशन होगा। और अगर नहीं गाड़ी लाइन पर आती है तो it is quite possible कि सर्जन को टीम में लाने की जरूरत पड़े एंड अगर नहीं प्रॉब्लम सेटल होती है तो सर्जिकल I mean intervention की जरूरत पड़े।
तो जो खांसी में खून आता है वो इस तरह की EMERGENCY है कि कभी भी खून आता है डॉक्टर को जरूर दिखाएं। अगर एक चम्मच खून आया, that is जो है ना वन टीस्पून, वो EMERGENCY है। हंड्रेड एम एल आया तो बहुत बड़ी EMERGENCY है, और लार्ज अमाउंट में आ रहा है तो you need to rush to the hospital, क्योंकि ये आपके लिए जान का खतरा हो सकता है। तो जो खांसी में खून आता है ये अपने आप में एक मेडिकल EMERGENCY है। इसको समझने में अगर ये वीडियो हेल्प करता है जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.